Hello everyone, welcome back to our channel. और आज हम करने वाले हैं DAV Class 6 के इंग्लिश लिटरेचर का चैप्टर नंबर 9, जो है Our Tree, जो एक पोएम है और इसको लिखा है डेविड हार्मर ने। तो चलिए चलते हैं, पहले जानते हैं डेविड हार्मर के बारे में। About the author, David Harmer is an American poet keenly interested in the conservation of nature. तो डेविड हार्मर जो हैं ये एक अमेरिकन पोएट हैं और ये बहुत ज़्यादा एक्साइटली इंटरेस्टेड हैं नेचर को बचाने में, कंजर्व करने में। He feels pained at the mindless felling of tree that is now posing a serious threat to human existence itself. तो इनको बहुत ज़्यादा दर्द होता है ये देखकर कि बहुत सारे लोग नासमझी में आकर के बहुत सारे पेड़ों को काट कर गिरा रहे और ये कारण बन रहा है हमारे संकट का, क्योंकि ह्यूमन जो है ये एग्जिस्ट कर रहा है अर्थ पे और उसको चाहिए ऑक्सीजन। इसके लिए पेड़ों का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर पेड़ नहीं होंगे तो हमारा भी जीवन संभव नहीं हो पाएगा और जिस तरह से लोग पेड़ काट रहे हैं उस तरह से इन फ्यूचर जाकर हमारा जीना मुश्किल हो जाएगा। इसी पोएम में Our Tree जो पोएम है is one of his most celebrated poem. इस पोएम को बहुत ज़्यादा सेलिब्रेट किया जाता है क्योंकि इन्होंने इस पोएम को एक पेड़ के ऊपर लिखा है। आइए उस पोएम को पढ़ते हैं और समझते हैं और जानते हैं कि पोएट उस पोएम में कहना क्या चाहता है। Now read the following poem. It takes so long for a tree to grow, so many years of pushing the sky. तो यहाँ पे पोएट कह रहे हैं कि एक पेड़ को बढ़ने में, ग्रो करने में बहुत सारे साल लगते हैं। It's so long, बहुत लंबा समय लगता है। सो मेनी ईयर्स, बहुत सारे साल, of pushing the sky. Pushing the sky मतलब यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो आसमान है वो पेड़ के ऊपर होता है और जो पेड़ है बढ़ने के लिए काफ़ी मेहनत करता है उस आसमान को ऊपर धकेलने के लिए। बट ये एक पर्सनिफिकेशन है, यहाँ पे बताया ये जा रहा है कि जो पेड़ है वो धीरे-धीरे करके आसमान की तरफ बढ़ता जाता है। नेक्स्ट लाइन में है long branches stretch the arms, reach out with their wooden fingers. तो आगे पोएट कह रहे हैं कि जो लॉन्ग ब्रांचेस है, जो बड़ी-बड़ी टहनियाँ हैं पेड़ की, वो स्ट्रेच करती है। स्ट्रेच करती है मतलब अपने बाहों को फैलाती है। स्ट्रेच द आर्म मतलब अपने बाहों को फैलाना, और यहाँ पे मतलब होगा बिकम लॉन्गर, बड़ी होना। ये भी पर्सनिफाइड किया गया है यहाँ पे। Reach out with their wooden fingers, और उनके वुडन फिंगर्स होते हैं, जो हमारी टहनियाँ होती, पेड़ की जो टहनियाँ होती हैं उनके किनारों पे अलग-अलग, अ, टहनी और निकले होते हैं छोटे-छोटे, इनको ही यहाँ पे वुडन फिंगर्स बोला जा रहा है, मतलब वो हमारी उंगलियों की तरह होते हैं। तो ये भी यहाँ पे पर्सनिफाइड किया जा रहा है, यानी एक तरह से पूरे पेड़ को एक इंसान की तरह दिखाया जा रहा है जो मेहनत करके अपने आप को आसमान को धक्का लगा के बढ़ता है और कई साल लगाता है बढ़ने में, साथ ही साथ अपने बाहों को फैलाता है और उसके वुडन फिंगर्स से।
Years drift by fall like leaves from green to yellow then back to green. तो यहाँ पे आगे पोएट कह रहे हैं कि ईयर्स ड्रिफ्ट मतलब जो साल है वो पास होते हैं, बढ़ते जाते हैं, बाय फॉल लाइक लीव्स, जैसे कि लीव्स गिरता है, मतलब कि हर साल पतझड़ के मौसम में, ऑटम के टाइम में पेड़ के जो पत्ते होते हैं वो गिर जाते हैं और फिर ग्रीनरी आती है, फिर से पत्ते वापस आते हैं और फिर जब ऑटम आता है तो फिर से पत्ते गिरते हैं। इस तरह से साल बाय साल, ईयर बाय ईयर चलता रहता है। यहाँ पे जो समय है वो बीतता जाता है। इसी तरह से आगे बता रहे हैं कि जैसे फ्रॉम ग्रीन टू येलो, पहले ग्रीन होता है, फिर येलो होता है, फिर ग्रीन होता है। मतलब ग्रीन मतलब जब वहाँ पे हरियाली होती है, एवरग्रीन टाइम होता है, बारिश का समय, उस समय। उसके बाद जब ऑटम आता है तो पत्ते पीले होकर के गिर जाते हैं और फिर से वो ग्रीन हो जाते हैं। Since my granddad was a boy and then before his father's father. तो यहाँ पे आगे पोएट बता रहे हैं कि जब उनके ग्रैंड पा एक छोटे लड़के थे, मतलब यहाँ पे जो पोएट है उनके जो ग्रैंड पा है या ग्रैंड डैड या ग्रैंड फादर जो दादाजी हैं, वो जब छोटे बच्चे थे तब भी ये पेड़ था। जो ये पेड़ यहाँ पे बात किया जा रहा है इस पूरे पोएम में, उस पेड़ के बारे में बता रहे हैं कि वो भी उस समय भी पेड़ था। And then before his father's father, और जब उसके फादर मतलब ग्रैंड फादर के फादर के फादर के समय भी ये पेड़ था, मतलब हो सकता है उनके फादर के फादर ने इसे लगाया हो, तो फादर्स फादर यहाँ पे होगा फोर फादर। आगे कहते हैं poet, there's been an elm outside our school, its shadow long across our playground. तो यहाँ पे बात कर रहे हैं पोएट अपने स्कूल के बाहर लगे एक पेड़ के बारे में, जो एक एल्म ट्री है। A tall tree with broad leaves, एक बड़ा सा पेड़ जिसके चौड़े पत्ते होते हैं, ब्रॉड लीव्स होते हैं। तो ये जो एल्म ट्री है ये इंडिया में तो नहीं मिलता, इंडिया के आउटसाइड मिलता है। तो यहाँ पे बात हो रही है एल्म ट्री के बारे में जो उस पोएट के स्कूल के बाहर है। यहाँ पे आप स्कूल देख सकते हैं और स्कूल के बाहर जो ये बाउंड्री है, बाउंड्री के बाहर ये पेड़ है जो अभी कट चुका है। तो यहाँ पे इसी पेड़ के बारे में ये बता रहे हैं। It shadows long across our playground playground. तो यहाँ पे जो पेड़ था ये बाउंड्री के ठीक पास था, जिस वजह से इसका जो, तो ये जो शेडो था ये पूरा पड़ता था प्लेग्राउंड के ऊपर। आगे पोएट कह रहे हैं, today three men ripped it down, chopped it up, it took ten minutes. तो यहाँ पे आज तीन लोग आए, थ्री मैन आए, रिप्ड इट मतलब चीर देना या फिर उसे काट देना, ripped it down, chopped it टुकड़े कर देना, cut into pieces, it took ten minute, और उसे ये सब करने में सिर्फ दस मिनट लगे। तो यहाँ पे पोएट लास्ट लाइन में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात बता रहे हैं। अगर आप फर्स्ट स्टेंजा देखें, फर्स्ट लाइन देखें, तो वहाँ पे लिखा है take so long for a tree to grow, मतलब एक पेड़ को बढ़ने में कई साल लगते हैं, सो मेनी ईयर्स, बहुत सारे साल। और यहाँ लास्ट लाइन अगर देखें तो लिखा है कि इनको बस काटने में टेन मिनट लगा, मतलब हज़ारों साल, सौ साल का पेड़ सिर्फ दस मिनट में काट दिया गया। अगर आप इसे वापस लगाने को कहेंगे तो सौ साल लग जाएंगे इतना बड़ा पेड़ बनाने में। और इंसानों को ये समझ नहीं आता और वो इस बात को बिना सोचे समझे उन पेड़ों को काट देते हैं जो उनकी ही उनका ही फ़ायदा पहुंचाते हैं। तो एक तरह से पोएट लोगों को समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि पेड़ जो है वो आसानी से नहीं होते, उनमें कई समय लगता है, कई टाइम गुजरता है वहाँ पे, और आप उसे दस मिनट में काट देते हैं अपने फ़ायदे के लिए, जबकि वो आपका फ़ायदा नहीं है, उल्टा लॉन्ग टर्म में जाके आपको नुकसान करेगा। तो उम्मीद करता हूँ आज का पोएम आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.